गुड मॉर्निंग बच्चों। अभी हम लोग खाद्य स्वच्छता के बारे में पढ़ रहे हैं। बच्चों, हम सभी जानते हैं जिंदा रहने के लिए, शरीर के वृद्धि और विकास के लिए, शरीर को सुचारू रूप से चलाने के लिए और उत्तम स्वास्थ्य के लिए उत्तम और स्वच्छ भोजन का होना अति आवश्यक है। अर्थात हम जो भोजन ग्रहण कर रहे हैं उसमें किसी प्रकार का दोष ना हो, उसमें किसी प्रकार की अशुद्धि ना मिली हो अथवा वह किन्हीं कारणों से दूषित ना हो। बच्चों, हमारा आहार बहुत सारे कारणों से दूषित हो जाता है। जैसे यदि उत्पादन के समय हम असावधानी बरतते हैं तो उस कारण से भी हमारे खाद्यान्न में दोष उत्पन्न हो जाते हैं। उनका व्यवहार जब हम अपने भोजन में करते हैं, खाना पकाते समय करते हैं, तो वे हमारे आहार को दूषित करते हैं। यदि हम खाद्य पदार्थों का भंडारण सही तरीके से नहीं करते हैं, उनकी देखभाल सही तरीके से नहीं करते हैं, उनको उचित तरीके से स्टोर नहीं करते हैं, तो भी वे दूषित हो जाते हैं और उनका व्यवहार हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। इतना ही नहीं, खाना पकाते समय यदि हम रसोई घर में भी स्वच्छ स्वच्छता के नियमों का पालन नहीं करते हैं तो भी हमारा आहार दूषित हो जाता है। इसी क्रम में बच्चों, आज हम लोग व्यक्तिगत स्वच्छता के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, हमारे आहार पर हमारे व्यक्तिगत स्वच्छता का भी बड़ा ही प्रभाव पड़ता है। आप सभी जानते हैं, घर में खाना पकाने का दायित्व प्रायः घर की गृहिणी पर होता है। इसके अलावे कुछ घरों में नौकर दाई भी खाना पकाने का कार्य करते हैं। यदि ये लोग अपने व्यक्तिगत स्वच्छता का ध्यान नहीं रखेंगे तो इससे भी हमारा आहार दूषित हो सकता है। व्यक्तिगत स्वच्छता का तात्पर्य व्यक्ति के स्वयं के स्वच्छता से है। वह व्यक्ति जितना ही स्वयं को साफ सुथरा रखेगा, उसके द्वारा तैयार किया गया भोजन, उसके द्वारा परोसा गया भोजन उतना ही साफ सुथरा और स्वास्थ्यवर्धक होगा। इसके लिए सबसे पहले रसोई घर में जाने से पूर्व उस व्यक्ति को अथवा गृहिणी को स्नान करके और साफ सुथरे कपड़े पहन के रसोई घर में जाना चाहिए। रसोई घर में जाते समय उन्हें चप्पल या जूते का व्यवहार नहीं करना चाहिए। यदि वे चप्पल और जूते पहनते हैं तो उस चप्पल और जूते का व्यवहार सिर्फ़ रसोई घर में ही करना चाहिए। जो व्यक्ति खाना पका रहे हैं, उनका बाल अच्छी तरह से बंधा हुआ होना चाहिए। यदि उनके बाल खुले होंगे तो वह टूटकर हमारे खाने में गिर जाएँगे और हमारे खाने को दूषित कर देंगे। इतना ही नहीं, उस व्यक्ति का नाखून भी अच्छी तरह से कटा हुआ होना चाहिए, क्योंकि गंदा नाखून भी हमारे खाने को दूषित कर सकता है। उनके नाखून में छोटे-छोटे जीवाणु होंगे जो हमारे खाने में मिलकर हमारे खाने को गंदा कर सकते हैं। खाना बनाने से पहले उन्हें अपना हाथ अच्छी तरह से साबुन पानी से धो लेना चाहिए। इतना ही नहीं, जब वे खाना बना रहे हों तो उन्हें खांसना अथवा छींकना नहीं चाहिए, क्यों, क्योंकि उनके नाक और मुँह से निकलने वाले बूंद से भी हमारा खाना अस्वच्छकर हो सकता है। यदि खाने पकाने वाला व्यक्ति अथवा गृहिणी किसी रोग से ग्रसित है अथवा बीमार है तो उसे स्वयं ही रसोई घर में नहीं जाना चाहिए। कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी-किसी के हाथ में फोड़े फुंसी हो जाते हैं अथवा कट फट हो जाता है, तो ऐसे लोगों को भी खाना पकाना अथवा परोसना नहीं चाहिए, क्योंकि इससे भी हमारा आहार अस्वच्छ हो सकता है। इतना ही नहीं, खाना परोसते समय भी व्यक्ति को खाना परोसने से पूर्व अपना हाथ अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। खाना परोसते समय भी उसे छींकना अथवा खांसना नहीं चाहिए। वह जो भी बर्तन छू रहा है उस बर्तन को छूने से पहले हाथ अच्छी तरह धो लेना चाहिए। इस प्रकार बच्चों हम देखते हैं कि खाद्य स्वच्छता का हमारे जीवन में बड़ा ही महत्व है और खाना पकाते समय, भंडारण करते समय भी हमें खाद्य स्वच्छता का ध्यान रखना चाहिए। यदि हम स्वच्छता के नियमों का पालन नहीं करेंगे तो इससे हमारा आहार गंदा हो सकता है, दूषित हो सकता है और जब हम इस आहार का व्यवहार करते हैं तो हम कई तरह के रोगों से पीड़ित हो सकते हैं। इसलिए हमें खाद्य स्वच्छता को ध्यान में रखते हुए अपने व्यक्तिगत स्वच्छता का भी ध्यान रखना चाहिए। धन्यवाद।